स्कूल लगण विच जे अद्धा केंटा रेंदा सी स्कूल दे अहाते दे बाहर कुछ बच्चे खेड रहे सन कुछ कुल्चे छोले वाले दी रेडी कुल खडे सन ते कुछ सर्दी होन कारके तो पे खडोते कोसी कोसी तोप सेक रहे सन कुछ वो डे बच्चे किताबां खोल के अपना सबक याद का रह सन इना सारे बाला विच्चों एक छे साल ता मुंडा इल्यास निका जहा बस्ता गल विच पाई तो पे खड़ा सोच रहा सी के शेहर ते पेंड़ दे मुंडिया विच किना फरक है उत्थे सब आपस विच यार दोस्त सन पर इत्थे उसना कोई वी मुंडा यारी लाउन नो त्यार नहीं सी इल्यास दा कर स्कूल दी पिछली गली विच सी उसनो स्कूल दाखल होया चार महिने हो गे सन पर स्कूल वे चोदा दिल नहीं सी लगदा ओनू स्कूल दे मास्टर भी चंगे नहीं सन लगदे अते मुंडे भी उसना दोस्ती नहीं सन पाऊंदे ओ उसनू गंदा अते पेंडू कहन दे सन पहले पांज साल उसने स्कूल विच बड़ी मुश्किल ना गुजारे केई वार उसनू कलास विच बैठना मुश्किल हो जान्दा ओ चंगा विद्यार थी सी ते दिल लाके पढ़दा सी होमवर्क भी वेले सिर करदा सी ते हशार भी बहुत सी पाशन देन्दा उसनू शुरू तो शौक सी ओ अक्सर अपनी मा जी नू पाशन दे के दिखाउंदा होंदा सी जदों का रविच कोई प्रोणा आ जान्दा था इल्यास नू आख्या जान्दा के पाशन दे ता ओ उसे वेले मंजीते चड़के जां किसे उच्ची था खड़ो के पाशन देना शुरू करतेंदा पाशन वेच ओ अक्सर अपने स्कूल दियां किताब बांदे सबक पड़दा अते कोज अपने कोड़ों जोड लेंदा पाशन दिन दे समय ओ बिलकुल नहीं सीचे जगदा पर स्कूल वेच वर्देयां ही ओ चुप हो जान्दा सी स्कूल वेच उस दी पुजीशन माड़ी होन करके ओ पेंड़ तो शेहर आया सी एक दिन ओ स्कूल थोड़ी धेर नाल पहुंचेया ता कलास वेच मास्टर जी नहीं सन उस दे कलास वेच वर्देयां ही पेंड़ू पेंड़ू दियां अवाज़ां आउन लगबेयां ए अवाज़ां उस दा अंदर चीर दियां होयां लंग गईयां उन्हों बड़ा दुख होया पर उन्हें अपने अत्रू रोग ले इना गल्ला करके ओ अक्सर परिशान रहनदा सी अत्य उन्हों अपना सबक चंगी तरह याद नहीं सी उन्दा एक दिन मास्टर जी ने उस दा होमवर्क चेक कार देयां आख्या तूं कदी तरक्की नहीं कर सक्दा क्योंके तू पेंड़ू हैं मास्टर जी दे मुहों पेंड़ू शब्द सुनके और रो पया पहला उसनू होंसला सी के मुंडे ही मैंनू पेंड़ू केंदेने अत्य जे कदे मास्टर जी नू पता लग गया ताओ उना नू गुसे होनगे अत्य सजा देनगे पर अज मास्टर जी दे मुहों निकले शब्द उनू अदास कर गए ओ बहुत परिशान होया कुछ दिन चुपचाप रहा उस तो किसे ने ना पुछया के तू अदास क्यों है उनू ओ दिन याद आया जो दो स्कूल दी चेकिंग लेई अफसर ने आउना सी उस दिन बच्चे बहुत खुश संद क्योंके उना नू दस्या गया सी कि अज अफसर दे जान पिछो मठ्याई ते दुद दे पैकिट बच्चे नू मुफद दिते जान गे स्कूल दे बच्चे नू लाइन बनाके अफसर नू जी आया कैन ली खड़ा कर दिता गया बच्चे नू समझाया गया कि अफसर जो पुछन उना नू आतम विश्वाश नाल जवाब दिता जावे ते उना नाल उर्दू विच गलबात कीती जावे इल्यास काददे हिसाब नाल कलास दे मुंडिया नालो जरा छोटा सी इसलिए उसनू सब तो अगली लाइन विच खड़ा कीता गया सी अफसरा दी टीम ने एक दो बच्चें को लो सवाल पुछे अथे बच्चें ने ठीक जवाब दिते फिर एक अफसर ने इल्यास दे मोड़े ते हाथ रख्या अथे उसदा नाल पुछया इल्यास ने अपना पूरा ना मुχमद इल्यास सरूर दसया अफसर बड़ा खोश होया अथे केन लगा गिंटी सुनाओ इल्यास ने गिंटी सुनानी शुरू कार देती एक, दो, तिन, चार, पांच, छे, सत्तर एक, एक अतर तक पहुंचिया सी कि अफसर ने इल्यास नू रोक देता इल्यास नू पता नहीं लगा कि ओ गिंटी अपनी मां बोली पंजाबी विच बोल गया सी उसनू मास्टर जी दे आखे शब्द चेते आगे कि अफसर नाल उर्दू विच गल करनी है एक दम उसदा रंग फिका पह गया पर हुन की हो सकदा सी समा लंग चुका सी अफसर वापस चले गए पर इल्यास नू उस दिन स्कूल नो बहुत मार पई मास्टर जी कह रहे सन के उसने स्कूल दी बेज़ती करवा दिती है उसनू दोद ते मिठ्याई भी ना दिती गई उस दिन स्कूल नो परतन समे सारे मुंडे हथां विच मिठ्याई ते दोद दे लिफाफे लई करा नू खुशी खुशी जा रहे सन पर स्वेरे पाई नमे कपड़े इल्यास नू अपने स्रीर ते गंदे लग रहे सन उनू अपने बस्ते दा पार पहला नालो ज्यादा जाप रहा सी उस रात इल्यास सो ना सकया मास्टर जी हथों वजियां चपेडां गाडां ते ठुड़ियां दा सेख उस सारी रात महसूस करदा रहा सवेरे उठदियां ही उस दियां अखां लाल सन अते उनू तेज बखार हो गया सी समा बीतन दे नाल नाल इल्यास ने हालात ना समझ उत्ता कर लिया उन दूजे बाला वांग उर्दू बोली सिख गया अते उस्ताददानिया नजरां विच चंगा विद्यार्थी बन दी कोशिश विच काम जाब हो गया होन ओ अकसर स्कूल दे प्रोग्रामा विच हिस्सा लेंदा सी पाशन मुकावलियां विच ओ अकसर पहले नंबर ते आउंदा ओदे विच काफी आतम विश्वाश बैदा हो गया सी होन इल्यास नोवी जमात विच हो गया सी जमात दे ज्यादा मुंडे ओदे दोस्त बन गये सन ओदी लिखाई सब मुंडे नानों सोनी हो गयी सी ओनों होन पड़ाई स्कूल, दोस्त, मास्टर सब चंगे लगन लगपे स्कूल विच सलाना पाशन मुकाबले होन वाले सन इस वार मोखदे आपकने आख्या सी के इस साल विद्यार थी अपने पसंदिदा नायकते पाशन देंगे इलियास दे पिता जी पहला जंडियाला शेर खाँ पेंड विच रहन दे सन मगरों शेहर शिफ्ट हो गए उनाने शेहर विच अपना कार बना लिया ओ सादे सुभा दे मालक सन जदों पेंड रहन दे सन ताँ उनाने हजरत वारशादी मजारते जाके उलाद ले दुआ मंगी सी नाले ए सुखना सुखी सी के सादे कार उलाद होई ताँ उ हर साल मजारते चादर चड़ाया करदेंगे इस कटनातों कुछ महीने बाद इलियास पैदा होया सी अते होन शेहर विच रहन दे बावजूद ओदे पिता जी हर साल अपने पिंड जंडियाला शेर खान जाके हजरत वारशादी मजार होते चादर चड़ाउंदे सन इलियास भी नाल ही होंदा सी इस करके उन्नु हजरत वारशादी बारे दूजे आम पंजाबिया नालों ज्यादा जानकारी सी इलियास दे कर वारशादी लिखी किताब किस्सा हीर रांजा मौजूद सी जिसनों उस दे दादा जी स्वेरे स्वेरे पढ़ दे हुंदे सन इस करके इलियास ने इस साल हजरत वारशादे पाशन देंदा फैंसला कीता उसने अपनी माजी कोलों वारशादी जिन्दगी बारे जानकारी लेके एक खूबसूरत पाशन त्यार कर लिया उस दे माजी जंडियाला शेर खान विच पैदा होय सन अथे उनाने सारी जिन्दगी उत्थे गुजारी सी उनानों वारशाद बारे बहुत कोज पता सी इल्यास ने अपने दादा जी होरा कोलों वारशादी हीर विच्चों कोज चंगे शेर पुचके अपने पाशन विच शामल कर ले सन पाशन लिखन मगरों इल्यास ने एक नजर फिर पाशन ते मारी उसनों अपना पाशन परवावशाली लगया अगले दिन स्कूल विच पाशन मुकाबले दिया त्यारियां मुकमल सन सारे स्कूल नो चंडियां ना सजाया गया सी बड़ी रोनक सी विद्यार थी साफ सुथरे कपड़े पाके आए होई सन इल्यास भी नवी पैंट शर्ड पाके ही आया सी उसनों विश्वाश सी कि उस स्टेज ते सोने तरीके नल बोल सकता है पाशन मुकाबले शुरू होए इल्यास दिवारी अखीर वे चाई वो बड़े विश्वाश ना स्टेज ते आया ते अपनी पैंट दी जेब बिच्चों कापी दे कुछ वर के गड़े जिना होते उन्हे पाशन लिख्या होया सी उसने पाशन देना शुरू कीता इल्यास बोल रहा सी ते ओधी आवाज लाउड स्पीकर रही पूरे लाके विच गूंज रही सी स्कूल दे नाल इल्यास दा दाद का कर सी जित्थे ओदे माजी कारदी छात उते बैठे अपने पुत्तर दे बोल सुन रहे सन मेरी ये खुश किसमती है कि मैं एक अजेहे पिंड विच पैदा होया हां जित्थे परसेद सूफी शायर हजरत वारस शायर पैदा होई सन ते ओना दी मजार उसे पिंड विच है वारस शायर एक अजीम सूफी सन ओना दी शायरी विच मार्फद दे शेयर जादा हन उना दी लिखी होई किताब किस्सा हीर रंजा अजवी बहुत मकबूल है अते दुनिया दे परसेद साहित विच उसदा शुमार हुंदा है स्टेज उते इल्यास दी खालस लखनवी लहजे दी उड़्दू विच आवाज गूंज रही सी जेड़ी उसदे आनवड पिता नो समझ नहीं सी आ रही पर स्कूल दे इकठ विच हर कोई उसदी अवाज ते पाशन दे अंदाज दी दाद दे रहा सी ताड़िया वजरिया सां इल्यास दी सोनी अवाज दे पूरे स्कूल विच बैठे लोका नो बिठा के रख दिता सी पर स्टेज मगर खलोते वारश शादी बेचैन रूदियां अखां विच्चों अत्रूआ दा हड़ वाग रहा सी ए वाग दे अत्रू कोई ना वेख सक्या अपने ही पुत्रा हथों अपनी ही तर्ट उते अपनी जबान दा कतल वेख के हजरत वारश शादी रूब बेचैन हो गई ते अखीर उस स्कूल तों बाहर दूर उड़ गई जिते इल्यास दी वाज नहीं सी अपड़ सक्दी